हमारे प्राइमिस्टर नरेंदर मोदी ये बहुत election जीतते हैं कुछ आदत सी हैं ये election जीतने की पर इसे क्या बात है जो इतने election जीत रहे हैं भक्त कहते हैं कि ये उनका करिश्मा है haters को वैसे तो कोछ समझे नहीं आया आज तक कि वो क्यों election जीत रहे हैं पर वो भी अपनी एक थियोरी बताते हैं कि हिंदू-मुसलिम डिवाइड करते हैं इस वज़े से जीत रहें इस पर माय आज अपने बात आपसे कहना चाहता हूँ मेरा ये मानना है कि नरेंदर मोदी नाम का कोई शक्स है यह नहीं ऐसा कोई आदमी है यह यह नहीं कुछ बहुत दर्द है, कुछ बिट्रेल है, कुछ धोगे है उनको एक्सप्रेस करने का कभी मौका नहीं मिला था इस देश को एक मौका मिला, उस मौके का नाम है नरेंदर मोदी सवाल यह है, कि यह गंगा जमनी तहजीब, यह कौमी यकजहती, यह भाई चारा, यह गुल्दस्ता यह कितना सच है, हिंदू-मुस्लिम में दरार है या नहीं मिस्ट्रस्ट है या नहीं, यह सब कुछ ठीक है यह सिर्फ बाते मोदी ने फिलाई है क्या ऐसा है, आज हम इसको टेस्ट करेंगे इस सवाल को आज हम टेस्ट करेंगे क्या आपको मालूम है, सन 1800 से इस देश में हिंदू-मुस्लिम दंगे हो रहे है 1926 में पूरे देश में दंगे हुए थे क्या यूपी, लहोर, मुंबई, तमिलाडू, कुलकता सब जग अलग अलग वक्तों में दंगे होते रहे हैं तो यह जो एक गंगा-जमनी तहजीब है, यह कहां है अगर इतने दंगे होते रहे, सोईयों साल से दंगे हो रहे हैं तो कहां है यह गंगा-जमनी तहजीब है चलिए एक और तरह से देखते हैं आजादी कांदोलन चला, गांधी जी हमारी लीटर थे, हम सब उन्हें प्यार करते हैं, बहुत आदर करते हैं, कोई इसमें डाउट ही नहीं है, अम्बेटकर से गांधी जी का एक बार टकराव हुआ, तो गांधी जी ने आमर अनचन कर दिया, अम्बेटकर की घर के सामने, य अम्बेटकर ने खाए, बात तो मेरी सही है, लेकिन इस वक्त आपकी जान चली जाए, यह ठीक नहीं है, क्योंकि अभी देश को आपकी ज़रुरत है आजादी के लिए, तो मैं अपनी मांग वापिस लेता हूँ, हाला कि बात तो मेरी सही है, कितनी प्यारी बात थी, उस आ कॉड़ दूँगा, कॉंग्रेश, यह वो बहुत कुछ टेंटरम फ्रो किया, तो सुभाज चंद बोस ने त्याक पत्र दिया, यहां भी गांधी जी के जिद आगे आई, अंग्रेजों के खिलाफ भी उन्होंने, भुग अर्ताल करी तो अंग्रेजों को जुखना पड़ा तो लोगों के दिल में यह सवाल है, मेरे दिल में सवाल था, जब मैं 7th 8th standard में था, तो मैंने अपटी टीचर से पूछा था, जब जिन्ना ने कहा कि इस देश का partition होगा, बटवारा होगा, तो गांधी जी ने उसके घर के सामने आमर नंचन क्यों नहीं किया, इस सवाल का जवाब कौन देगा, मुझे आज तक इस सवाल का जवाब ने मिला, खैर उसके बाद जिन्ना अडगे तो partition हुआ, 47 में partition में करीबन 15-20 लाख dead bodies, जो हिटलर नहीं कर पाया, 15-20 लाख dead bodies हमने देखी, कुछ करोड़, एक डेड़ करोड़ लोग यहां से उजड़के वहां ग problem हुई, वही इसकी टकर की problem होगी, सैंक्डों सैंक्डों औरतों को नंगा करके सड़क पे चलाये जाता था, उसे पिंड यात्रा कहते थे, इतनी दर्दनाक चीज, बट यह हुआ क्यों, and who failed, किस वज़े से इतना बड़ा partition हुआ, सिर्फ एक वज़े से, कि Muslims ने कहा हम आप के साथ नहीं रहेंगे, और आप बकवास आज भी करे जा रहे हो, गंगा जामनी तहजीजिप की कौमी एक जाती की, 20 लाख लाशें गिर गए, आप अभी भी सच का सामना नहीं करोगे, उसके बाद जो partition से लोग आए, यहां बहुत सारे शहरों में रहे, और अगले 20-25-30 स ध़्ण पाड़े कर देने वाले उनकी कहनिया थी, वो कहनिया जिनदा हैं, वो लोग जिन्दा नहीं हैं, पर वो कहनिया जिनदा है, और याद रखिएगा, कहनिया अपने hero से, अपने character से ज्यादा उम्र रखती हैं, Jesus चले गई, कहनिया हैं, राम चले गई, क्रिशन चले उनकी कहानिया चलती है हजारों सालों से, तो वो लोग चले गए, पर वो कहानिया इस देश के सबकॉंशियस में चली गई है, कलेक्टिव सबकॉंशियस में वो कहानिया है, इसलिए जो आप हिट्रेड देखते हैं हिंदु मुस्लिम की, वो बड़ी एबस्ट्रेक्ट सी हिट्रेड है, उसके कोई शेप नहीं है, आप मालूम भी नहीं पड़ता किस वजह से है, किस चीज के लिए है, पर वो है, फिर आती थी, तो पूरा पार्लियमेंट उल्टा लटक जाता था सुप्रीम कोट को दबाने के लिए, ये कुछ अजीब-जीब सी चीजे होने लगी इस देश में, तो कभी ये को नहीं क्यों नहीं कहा गया, कि हां हम शरिया पूरी तरह लागू करेंगे, हिंदु चोर जेल में था कि पार्टिशन हमारी वज़े से हुआ, हम लोग फेल हो गए, तो उन्होंने सारे टेक्स्ट बुक अपने हिसाब से लिके, सारे युनिवर्सिटिटी के वाइस चांसलर, और ये न्से आर्टी, सी बीएसी, सब के हेड्स उन्होंने अपने आदमी भर्ती करने शुरू क किया, उन्हीं लोगों को तमाम मंसब और तमाम तरह की वही चीफ गेस्ट बनते थे जलसों में, सारी टेक्स्ट बुक वैसी छपने लगी, जहां बस यही बताया जाता था कि देदिया में आजादी बिना खड़क भीने डाल, और वो जवालन नहरू या फूल लगाते थे उस बच्चे उन्हें चाचा नहरू कहते थे, लाइसेंस राज था, सारा प्रेस उन्होंने कंट्रोल किया, और खुद वो बड़े मज़े से रोजा इफ़तार की पार्टियों में जाते थे, वो पार्टियां जहां यह बताया जाता था कि कोई भी इस ट्रस्ट नहीं है इन एक अपना perception देना चाहता हूं आपको, Britishers जो 47 में इंडिया छोड़के चले गए, मान लिजिए आजादी के बाद वो यहीं रह जाते, मान लिजिए, जैसे South Africa में वहां से जब अंग्रेज छोड़के गए, तो सारे अंग्रेज छोड़के नहीं गए, बहुत सारे अंग्रे जोज हैं, वो वाइट हैं, एक दो रबाड़ा वगएबर, रबाड़ा और वो सब खेल लेते हैं, बट मोस्ली वाइट केलते हैं, अंग्रेज वहां से छोड़के नहीं रहा गए, खेर, रेंसल मंडेला नहीं को इतना खुबसूरती से हैंडल किया, कि उस देश में भी बन एक पॉलिटिकल पार्टी पैदा होती, जो उनके वोट की फिशिंग करती हैं, और हमें ये समझाया जाता कि हिंदुस्तानी और ब्रिटिशर्स में कभी कोई जंजट था ही नहीं, देवर फ्रेंड्स, देवर हैपी, हम मिलके होली दिवाली एद मनाया करते थे, और ये जन प्रियां वाले वाग में गोली चला दी, जनरल डार ने, ये सब एक्जिजरेशन है, राइट विंगर्स ने पैदा किया है, अगर अंग्रेजों के भी वोट यहां पे होते हैं, तो ये जूट चलता रहा, और हिंदूस गॉट सिक आफिट, पर कहने का कोई रास्ता नहीं कोई आउटलिट नहीं था इस बात को कहने का, कोई ऐसा चेहरा नहीं था वो जिसके साथ वह बात, कहते हैं कि वो एमपेथी से हमारी बात सुनेगा, अब यहां मैं एक थोड़ी सी डिटूर लेना चाहता हूँ, कॉंग्रेस ने इस देश की बहुत सेवा किया है, अगर इत अचाहियां वो अचाहियां हैं, बट इसी के साथ जो गलतियां भी उन्होंने बहुत बड़ी करी, एक इतनी बड़ी चीज को, elephant in the room जिसको बोलते हैं, dinosaur आपके सामने खड़ा था, आप उसे address, उसका solution निकाल पाई, कम से कम हां तो कहते dinosaur खड़ा है, और जूट ऐसे ऐसे च महराजा हरी सिंग ने ऐसे को साइन ही नहीं किया था, ये तो दलाल टाइप के लोगों ने 1.5 साल बाद पौने 2 साल बाद लाए 370, और अंबेड करने साफ साफ मना किया कि नहीं है, ये 370 नहीं लगाँगा, इतनी खराब है ये, फिर भी लगा दिया आपने, जबर्दस्त टांगना शुरू कर दिया उस खोंटी पे, डिसकेशन्स स्टार्टेड हैपनिंग, गुस्से को एक जगा मिली, एंगर फाउंड आप वेंट, चलिए एक और बात करते हैं, मेरा मानना है, कि हम लोग एक एहसान फरामोश कौम हैं, जी बिल्कु ठीक सुना आपने, हम एहसा फरामोश लोग हैं, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग भादुर, बंदा भादुर, भाइमती दास, हकीकत राय, गुरु गोबिन सिंग, आपने नाम सुने, सिक्ख गुरु उनके साथी, जब हिंदु कौम इसलामिक रूलर से बहुत परेशान थी, फोस कनवर्जन ह जजिया, वजिया, बहुत चीज़े थी, तो इन्होंने हिंदुों को बचाने के लिए ये सब कुर्मानिया दी, किस गुरु को जिन्दा जला दिया गया, किसको गरम तवे पे भून दिया, बात समझ रहे हैं आप, जैसे सबजी बनाते हैं आप, गरम तवे पे जिन्दा भ हकीकत हूँ हकीकत को हकीकत जब बताऊंगा, हूँ एक लाखों को हकीकत मैं बनाऊंगा, इस सारे जुल्म को सह कर, हिंदुओं में से एक वारियर कौम पैदा हुई, खालसा, पर आजादी के बाद, टेक्स्ट बुक, कॉंग्रेसियां टेक्स्ट बुक थी सारी, कि क्या करें, तो कुछ समझ नहीं आया, तो हमने सिखों पर जोग बनाने शुरू कर दिया, कल्पना कीजिए, हिंदुओं में से उठी हुई एक कौम, जिसने इतने बलिदान दिये, आज हम उसके उपर चुटकले बनाते हैं, बजाय उस कौम का सिर पर बिठाने के, हम उसमें चुटकले बनाने लगें, चलिए, यह वक्त भी देखा इस देश ने, यहां से प्रॉब्लम शुरू हुई, जिन मुस्लिम रूलर्स के हातों, जिससे पर लंबे वक्त में, वो जो हमने तकलीफें सही, उन मुस्लिम लोगों के हातों, जो हमने इतनी तकलीफें सही, उनको आज़ादी के बाद हम कुछ एड्रेस यह नहीं कर पाए, और कन्फ्यूज सोगे कि यह सब जुल्म हुए भी थे या नहीं थे, यह गुरूओं ने जो इतनी बलिदान दिये थे, कई सो साल से, वो कैंसर पार्टिशन में दिखाई दिया, आपके दो हाथ काटने पड़े, भारत एक पाकिस्तान बन गया, एक बंगलादेश बन गया, दो हाथ कट गया आपके, आपके अंदर इतना बड़ा कैंसर था, लेकिन आप क्या करते हैं, आप लिप्स्टिक लगाते हैं, पोडर लिप्स्टिक लगा के, आप कहते हैं, भाई, everything is well, all is well, चलिए इस प्रॉब्लम के एक और तरह से देखते हैं, तो भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश तीनों को मिला दे, तो करीबन करीबन 50 करोड मुसलिम लोग हैं, यह कहां से आये, इतने मुसलिम तो अरब में भी नहीं है, Middle East में इतने मुसलिम नहीं है, इस देश में पारसी भी आये, बुद्ध हैं, राजपूत हैं, सिख्व हैं, बहुत कौम है यह क्यों नहीं हो गए 50 करोड इस question का क्या answer है फिर एक दलाल टाइप के जो लोग है उन्होंने एक नया narrative start किया यह पिछले 25-30 साल से ज्यादा जोर पक्ड़ा इस narrative ने 20-25 साल से कि यह प्यार से convert हो गए यह हिंदुई थे प्यार से convert हो गए वेरी गुड वाह यह कहा गया सूफी संथ आते थे दर्वेश फकीर वकीर आते थे और लोग प्यार से convert हो गए मैं आपको एग्जांपल देता हूं जैसे हमारा एक बहुत बड़ा देश था ऐसे बहुत बड़ा साल में एक भी पार्सी जिन्दा नहीं बचा सारे देश छोड़के भागे मर गए लूट हत्या बलातकार और 25 साल में एक नया इसलामिक मुल्क बन गया बाद में जिस मुल्क का नाम पड़ा इरान सारे पर्शियंस कहां गए कुछ भाग के तो हिंदुस्तान भी आ गए थे वो प्यार से कनवर्ट हो गए ऐसा प्यार इस दुनिया ने कई बार देखा है अफ्रीका में एशिया में ऐसा प्यार 25 तीस कंट्री ने बरदाश्त किया है और वो 25 तीस कंट्री टोटल इसलामिक बन गए और लेटेस्ट काश्मीर जब वहां से 3 लाग 4 लाग हिंदु भग खलीफा खलीफा जो अपना सामराज्य बनाते है जहां सिर्फ मुस्लिम होते है और अगर गयर मुस्लिम है तो उन्हें डिमी बनके रहना पड़ेगा खटम होके रहना पड़ेगा वो कैलिफेट है इसलाम की, इस वक काश्मीर में, हिंदुस्तान में कैलिफेट है, 1921 में माला बार में दंगा हुआ था, वहाँ भी कैलिफेट बनाने की कोशिश की गई थी, कुछ 50 जार या एक लाख हिंदू को बाहर निकाल दिया था, फोर्स कन्वर्जन किया था, तो तब ये 3-4 लाख हिंदू महां से भराए गई एक महीने के अंदर, तब कॉंस्ट्यूशन सोवरा था, इंटलेक्ट्वल सेमिनार कर रहे थे, गंगा जमनी तहजीव पे सेमिनार कर रहे थे, और इस तरह की तमाम रोजा इफ्तार की दाफतें चल रही थी, हैपी, everybody was happy, और जो प प्रोसेस है जो पूरी दुनिया में चल रहा है, आप या तो बहुत भोले हैं, देखते ही नहीं, या आप इतने मूर्ख हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है आपने कभी देखा ही नहीं, या आप जोटे हैं, या आप दलाल हैं, अगर आप इस पूरे प्रोसेस को मना करते है कि यह नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं था, यहां तो बड़ी गंगा जमने तैजीब थी, आप इन सब में से एक हैं, यह हो सकता है, सब कुछ हो, चलिए मैं आपके साथ एक exercise करता हूँ, आपके एक दादा होंगे, एक दादा परिवार है, दादा, चाचा, ताउ, बुवा, फू हो है, एक नाना की तरफ से है, तो एक आदमी करीबन ऐसे 10-15 परिवार उसके आसपास होते हैं, इसके बाद आप college, आपका college, school college, जहां आप 500 student हैं, जिसमें कुछ दोस्त हैं, जो आपके साथ ट्रेवल करते हैं, जिन्दगी बर, फिर आपका महला, आपकी colony, वहां भी आप 10 हो गया, बहुत बुर हो गया, खबर आ जतके कहीं न कहीं से, अब मैं आपसे exercise करता हूँ, पिछले 20, 30, 50 साल में, ये इन हजार लोगों में से कितने लोग Muslim बनें, कितने लोग convert हुए, आंसर मिलेगा zero, क्या हुआ, सारे सूफी, दरवेश, वकीर, रिटायर हो गए, IPL conversion नहीं होता, या बहुत सारे पैसे ना हो, कोई conversion नहीं होता, उसके बद पारलियमेंट पे attack हुआ, इस देश की पारलियमेंट पे attack हुआ, और उसमें शामिल अवजल गुरू, उसके सम्मान में, उसके समर्थन में, लोग खड़े हैं, हजारो हजारों लोग मुसल्मान खड उसको जूते मार मार के तोड़ दिया, इतनी नफरत आपके मन में इस देश के लिए, और कोई कुछ कहता ही नहीं, कोई कुछ कहें नहीं पा रहा था, ये चल रहा था इस देश में, तो ये जो एक hate है, ये इन दोनों कौमों में रही, और वो एक hate, वो एक नफरत जो थी, वो कभी, it never became a past history, distant history, कभी नहीं हुआ, वो रोज रहा, कभी वो अवजल गुरू के रूप में आगी, कभी वो cricket match के रूप में आगी, कभी कश्मीर, कभी आजाद में, वो हमेशा कभी ना कभी उसके new additions आते रहते थे, एक और exercise करते हैं, आप motorcycle चलाते हैं, car चलाते हैं, cycle, scooter कर कुछ चलाते होंगे, जब भी आप सड़क में जाते हैं, तो थोड़ा संभल के चलते हैं, लेकिन आपके शहर के जो मुस्ली मेरिया है, जब उसमें आप जाते हैं, तो कुछ extra संभल के चलते हैं कि नहीं, extra संभल के, यहां लग गई, तो extra पिटाई होगी, वो जो fear है वो कमाल की चीज है, जिसको देश कहता है नहीं, एक system कहता है नहीं, लेकिन आपके अंदर है, करोडों लोगों के अंदर है, सौ करोडों लोगों के अंदर है, वो डर, और एक आखरी exercise, जब भी आपको कोई ज्यान बाटता हुआ आदमी मिले, secular मिले, intellectual मिले, गंगा जमनी तहजीब वाला आदमी मिले, सब बराबर हैं, सब धर्म हैं, तो उसको कहिएगा चलिए एक page पे लिखते हैं, गीता, बाइबल, खुरान, सब एक जैसे हैं, Jesus, राम, क्रिश्टन, पैगंबर, मुहमद, सब एक जैसे हैं, को ना कोई छोटा, ना कोई बड़ा, सब प्यारे इंसान है, सब बढ़ियां है, सब बराबर हैं, एक page पे लिखके उसे बोली जड़ाए, दो-चार मुस्लिम से साइन करा किला, ऐसी चीं की आवाज आएगी उस intellectual की, आपके बाद जिंदगी में दुबारा नहीं आएगा वो, एक मुसल्मान के साइन नहीं करा सकता इस बात पे, यह सारा ड्रामा हमारे लिए है यह, तो जहां से मैंने बात शुरू कर रहे थी, यह जो गुस्सा है, यह कई सौ साल का गुस्सा है, जिसको वेंट नहीं मिला कभी, निकलने की जगा नहीं मिली, और यह जो बार-बार दंगे होते हैं न, यह उसकी EMI है, and coming back to the point, मोदी की आदमी ही नहीं, मोदी वो मौका है, और वो guarantee है, इस बार जब शाहबानों पर्लियमेंट में आएगी, कि हलाला हो गया, कि चार विवा हो गया, कुछ हो गया, इस बार पर्लियमेंट ब्लैकमेल नहीं होगी, वो एक शक्स नहीं है, वो एक emotional bomb है, एक emotional मलहम है, जिसकी इस कई सौ साल से जुरुत थी और अगर आप सोचते हैं कि एक आदमी क्या कर सकता है तो दोस्त कैसे आकाश में सुराख नहीं हो सकता एक पथर तो तब्यत से उच्छालो यारो